नॉर्मल प्रैक्टिस में जब हम एक steam turbine को शटडाउन करते हैं या फिर स्टॉप करते हैं तो उसको अनलोड करके steam turbine को हम स्टॉप करते हैं। ऐसा क्यों? क्यों हम लोडेड कंडीशन में steam turbine को ट्रिप नहीं कर सकते? यदि हम steam turbine को लोडेड कंडीशन में ट्रिप करेंगे तो क्या प्रॉब्लम होगा? ऐसे क्वेश्चन ज़्यादातर Power Plant interview में पूछा जाता है। एज ए Turbine ऑपरेटर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता होना चाहिए कि लोड कंडीशन में यदि Turbine को ट्रिप कीजिएगा तो क्या प्रॉब्लम होगा और अनलोड कंडीशन में यदि आप steam turbine को ट्रिप या स्टॉप करेंगे तो किस प्रॉब्लम से आपको मुक्ति मिलेगा या फिर प्रोटेक्शन मिलेगा। ओके, तो इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन का ऊपर डिस्कशन करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि पसंद आएगा इसको लाइक शेयर ज़रूर करना। यदि चैनल पर पहली बार आए हो और इसी तरह का टेक्निकल वीडियो आपको पसंद है तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, ऐसा क्यों किया जाता है। जैसे कि मैं आप लोगों को बताया, इमरजेंसी कंडीशन के अलावा जब हम टर्बो जनरेटर सेट को शटडाउन या स्टॉप करते हैं तो उसको पहले फुल्ली अनलोडेड करेंगे, फिर उसका बाद में जाके उसको स्टॉप करेंगे। यदि आप इस प्रैक्टिस को, ये जो सीक्वेंस बताया इसको आप प्रैक्टिस करेंगे तो इससे क्या होगा ना, फर्स्ट आप Turbine को अनलोडिंग किए, फिर उसका बाद ट्रिप किए, तो ये एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देगा आपको Turbine overspeeding से। Turbine overspeeding ना हो, ये एक तरह का एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन है। तो इसीलिए हम Turbine को पहले अनलोडिंग करेंगे, फिर उसका बाद में उसको ट्रिप या फिर स्टॉप जो भी है आप कर सकते हैं। क्योंकि एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन कैसे ना, एक steam turbine का ट्रिप या स्टॉप होने का एक सीक्वेंस रहता है। कैसे ना, पहले आप steam turbine को ट्रिप किए या स्टॉप किए तो steam turbine ट्रिप मतलब क्या, उसका control valve, ESB control valve, ये सारे स्टॉप हो जाएगा। स्टॉप होने से स्टीम फ्लो जो Turbine का अंदर में जा रहा था वो बंद हो जाएगा। उसके साथ साथ आपका जो जनरेटर ब्रेकर है ये भी ग्रिड से ओपन हो जाएगा, हाँ कि नहीं? ये सीक्वेंस रहता है कि नहीं? तो मान लीजिए जब आप Turbine को ट्रिप किए, फिर उसका बाद में स्टीम स्टॉप वाल्व या कंट्रोल वाल्व या ईएसबी, ईएसबी के बाद कंट्रोल वाल्व रहता है, यदि ये क्लोज नहीं हुआ, माल फंक्शन किया और कोई एक क्लोज हो गया लेकिन उसमें पासिंग है, मान लीजिए ईएसबी क्लोज हो गया लेकिन उसमें पासिंग है और कंट्रोल वाल्व क्लोज हो गया लेकिन इसमें पासिंग है, तो एक केस में क्या होगा? या माल फंक्शन किया, स्टॉक ऑफ होकर रह गया, क्लोज होना चाहिए, फोर्टी परसेंट थर्टी परसेंट ओपनिंग होकर रह गया, या फिर क्लोज ही नहीं हुआ, तो Turbine क्या होगा ना, ओवर स्पीडिंग होगा। ओके, तो यदि आप ये ओवरलोडिंग करके आप Turbine को स्टॉप किए और ये वाला वाल्व जो है आपको प्रॉब्लम दिखाया, तो इससे आपको क्या होगा ना, जो ओवर स्पीडिंग होना चाहिए उतना नहीं होगा, क्योंकि आप ऑलरेडी जो वाल्व है उसको ऑपरेट करके धीरे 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 ला रहे हैं, तब तक आप Turbine ट्रिप नहीं किए हैं, जनरेटर ग्रिड के साथ कनेक्टेड है, हाँ कि नहीं? तो यदि उस समय वाल्व का भी कुछ प्रॉब्लम होगा, वो क्लोज नहीं होगा, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। आप उस समय वो प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई किए, फिर उसको आप रेक्टिफाई कीजिएगा, फिर उसके बाद आप, अ, वाल्व को क्लोज करके आप, अ, Turbine को ट्रिप कराएगा। लेकिन यदि आपको पता ही नहीं है कि वाल्व जो है ये क्लोज होगा कि नहीं होगा, मतलब मालफंक्शन कर, कर, कर दिया, तो आप कैसे उसको ओवरकम करेंगे उस समय? आप Turbine ट्रिप कर दिए, हाँ कि नहीं? Turbine ट्रिप करने के बाद कंट्रोल वाल्व में प्रॉब्लम आ गया, तो उस समय आपका हाथ में कुछ नहीं है, क्या कीजिएगा? समझ पा रहे हैं कि नहीं? तो उस चीज़ को हम अवॉइड करने के लिए एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देते हैं कि Turbine को पहले हम ओवरलोडेड करते हैं, फिर उसका बाद में जाके Turbine को ट्रिप या स्टॉप जो भी कीजिए, कोई एक लॉजिक को एक्टिवेट करके आप कर सकते हैं। तो डिफरेंट वे है आप बंद करने के लिए। ओके, अभी एक इम्पोर्टेंट चीज़ कि कैसे आप कंफर्म हो पाएंगे कि एक टीजी सेट जो है ये कंप्लीटली अनलोडेड हो गया करके। पहले तो आपको चेक करना पड़ेगा कि उसका जो सीवी यानी कि कंट्रोल वाल्व है ये फुल्ली क्लोज हुआ कि नहीं। दूसरा एक इंडिकेशन आपको आएगा कि जो जनरेटर का रिवर्स पावर प्रोटेक्शन रहता है, रिले रहता है, ये ऑपरेट होगा। ओके, कोई कोई प्लांट में रहता है रिवर्स पावर से पहले रहता है low forward power protection relay, वो ऑपरेट होता है। वो दो मेगावाट या तीन मेगावाट में करीब ऐसे सेट रहता है। और रिवर्स पावर प्रोटेक्शन जो है करीब पॉइंट फाइव मेगावाट में रहता है। ज़्यादातर प्लांट में ऐसे रहता है, तो इसलिए मैं कॉमन बोल दे रहा हूँ। तो reverse generator power protection relay जो है ये करीब पॉइंट फाइव मेगावाट में ऑपरेट होगा। तो उस उतना समय तक आपका टरबाइन जो है वो फुल्ली अनलोडेड हो गया है। उस समय जो टरबाइन है already reverse power protection relay में ऑपरेट होकर ट्रिप हो जाता है। ओके, तो ये था एक आ, सिंपल सा आंसर इस क्वेश्चन का। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो देखने के बाद आप आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर को बोल पाएंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।